अभिनंदन, आभार, आदर, नमस्कार। मैं कुंदन कुमार सिंह mahamana एजुकेशन हब के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के समक्ष C U E T दो हज़ार बाईस में पूछे गए प्रश्न का कुछ सॉल्यूशन लेके आया हूं। कृपया करके इसे ध्यानपूर्वक देखिए, सुनिए और देखने सुनने के बाद में मैक्सिमम लोगों तक शेयर भी कीजिएगा। यंग लेडीज एंड जेंटलमैन, ये सारे के सारे जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस हैं जो कि पिछले साल C U E T में पूछे गए थे। आप सभी परीक्षार्थी जो इस साल भाग लेने जा रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि ज़रूर इन क्वेश्चंस को देखिए ताकि आपका एक कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा। इसमें से बहुत क्वेश्चंस के अगर उत्तर आपको मालूम होते हैं तो आप कॉन्फिडेंट होकर के एग्जाम में जाएंगे। साथ ही साथ यह भी संदेश मिलेगा कि किस तरीके से आपको प्रिपरेशन, कौन कौन से टॉपिक्स कवर करके जाने हैं जिन्हें ज़्यादा ध्यान में रखते हुए। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते हुए शुरू करते हैं, पूरा देखिएगा वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन है, the International Mother Language Day is observed on which day? International Mother Language Day किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? तो इसका ऑप्शन है February twenty one, March twelve, April nine और May six. तो इसका सही उत्तर है February twenty one, इक्कीस फरवरी को इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, which cricketer has broken the fastest test century record? इनमें से कौन से क्रिकेटर का टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज शतक बनाने का रिकॉर्ड है? इसके ऑप्शंस हैं Steve Smith, David Warner, Brendon McCullum और HasimAmla. इसका सही उत्तर है ब्रेंडन मैकुलम, जो कि न्यूजीलैंड के धुआंधार विस्फोटक बल्लेबाज हैं। इन्होंने सिर्फ चौवन गेंद में चौवन बॉल्स में सेंचुरी बनाई थी टेस्ट मैच में, और वो भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। अगला क्वेश्चन है, for what is the Manas sanctuary in Assam known for? Manas sanctuary जो कि आसाम में है, इनमें से किस जानवर के लिए फेमस है? पहला ऑप्शन है tiger, wild bear, wild ass या फिर बर्ड्स। तो इसका सही उत्तर है टाइगर। टाइगर के लिए मानस सैंक्चुरी फेमस है। अगला क्वेश्चन है, the term open market operations means sale and purchase of by sell sell and purchase of dash by Reserve Bank of India. इसका ऑप्शन है gold, government securities, iron and steel या फिर foreign exchange. इसका सही उत्तर है government securities. ये इकोनॉमिक्स का प्रश्न है, क्लास ट्वेल्थ में आपको इसको पढ़ेंगे, इस टर्म को जानेंगे। ओपन मार्केट ऑपरेशन, इसका मतलब होता है कि गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज को Reserve Bank of India यानी कि सेंट्रल बैंक के द्वारा बेचना या खरीदना simultaneously is called open market operation. Alright, तो आपसे पूछना चाहूंगा मैं कि Reserve Bank of India की स्थापना कब हुई थी, किस साल में हुई थी? कृपया करके कमेंट बॉक्स में बताने की चेष्टा कीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, Question number five, who among the following is known as father of India unrest? Father of Indian unrest इनमें से किसे कहा जाता है? Mahatma Gandhi, Subhas Chandra Bose, Bal Gangadhar Tilak या फिर V D Savarkar. इसका सही उत्तर है बाल गंगाधर तिलक। और बाल गंगाधर तिलक के नाम से मराठा केसरी नामक दो पत्र, इसके बाद गीता रहस्य पुस्तक जिन जिसकी रचना उन्होंने वर्मा के मांडले जेल में करी थी। उनकी मृत्यु साल उन्नीस सौ बीस में हुई थी। बाल गंगाधर तिलक बहुत ही उम्दा किस्म के नेता थे, गर्म गर्म दल वाले थे। अगला क्वेश्चन है, in human digestive system bile is secreted by. Bile is secreted by, the options are pancreas, liver, kidneys या फिर stomach। इसका सही उत्तर है लीवर। तो बाइल जूस कहाँ सिक्रेट होता है? ये लीवर में होता है और गॉल ब्लैडर के द्वारा स्टोर किया जाता है। ये डाइजेशन में बहुत मदद करता है। देखिए जितने भी विद्यार्थी हैं उनसे मैं दरख्वास्त करूंगा कि डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, सर्कुलेटरी सिस्टम हो गया, सेंट्रल नर्वस सिस्टम हो गया या फिर एक्सक्रीटरी सिस्टम हो गया, किडनी वगैरह, सारे के फंक्शन जो भी कीवर्ड्स होते हैं, नेफ्रॉन्स होते हैं, सिलिया होता है, एल्वियोली होता है, है ना, या फिर रेस्पिरेटरी सिस्टम, इन सबको बहुत ही माइन्यूटली डिटेल में पढ़ के जाना है। इससे एक न एक क्वेश्चन जरूर ही पूछे जाएंगे हर एक ही एग्जाम में, ऑलराइट, चाहे वो CUET हो या फिर दूसरा भी कोई। In which state of India is Dogri spoken? Dogri भाषा किस राज्य में बोली जाती है? ओडिशा, आसाम, वेस्ट बंगाल या फिर जम्मू एंड कश्मीर। तो इसका सही उत्तर है जम्मू एंड कश्मीर में डोगरी बोली जाती है। आ, इस ऑप्शन के अनुसार जम्मू एंड कश्मीर होना चाहिए। वैसे तो डोगरी पार्ट ऑफ हिमाचल भी बोली जाती है और कुछ लोग पंजाब के भी बोलते हैं, जो पार्ट पंजाब का हिमाचल प्रदेश से आ, सटा हुआ है वहां भी डोगरी बोली जाती है। अगला प्रश्न है clofazimine. Clofazimine is a drug for dengue fever, malaria, typhoid या फिर लेप्रेसी। इसका सही उत्तर है लेप्रेसी। क्लोफेजिमाइन लेप्रेसी को क्योर करता है। अगला क्वेश्चन है question number nine, what is the currency of China? Yen, yuan, won या फिर सोम। इसका सही उत्तर है yuan. Yuan is the currency of China. आपको बताना है कि जापान की करेंसी क्या है, इस कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। दस नंबर क्वेश्चन कहता है कि who founded Khalsa. Who founded Khalsa, इसका ऑप्शन है गुरु नानक, महाराजा रंजीत सिंह, गुरु हरगोबिंद या फिर गुरु गोविंद सिंह। तो इसका सही उत्तर है गुरु गोविंद सिंह। सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह ने खालसा की स्थापना करी थी। सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में इनकी मृत्यु नंदेड़ जो कि महाराष्ट्र में है वहां हुई थी और आ, क्या कहते हैं, खालसा का मतलब होता है प्योर, एकदम बिल्कुल पवित्र। अगला क्वेश्चन है the winner of FIFA Ballon d'Or two thousand fifteen was. इसके ऑप्शन है Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, Wayne Rooney या फिर लियोनल मेसी। तो इसका सही उत्तर है लियोनल मेसी। साल दो हज़ार पंद्रह के फीफा बैलन डी'ओर अवार्ड के विनर थे। और आपसे पूछूंगा कि साल दो हज़ार बीस का ये अवार्ड फीफा बैलन डी'ओर किस किसे मिला है, कृपया करके कमेंट बॉक्स में बताइए। अगला क्वेश्चन है in which country was two thousand sixteen Olympic held. दो हज़ार सोलह का ओलंपिक्स कौन से देश में होस्ट किया गया था? इसका ऑप्शन है Spain, Brazil, China and Greece. इसका सही उत्तर है Brazil. Brazil is the right answer over here, Brazil. The next question is in which country is the Leaning Tower of Pisa situated? इसका ऑप्शन है फ्रांस, जर्मनी, डेनमार्क और इटली। तो इसका सही उत्तर है इटली। इटली में है ये Leaning Power of Pisa, Leaning Tower of Pisa. Last question is which day is UNICEF day? UNICEF day किस दिन को मनाया जाता है? बारह जनवरी, आठ नवंबर या फिर पांच मई या ग्यारह दिसंबर। तो इसका सही उत्तर है ग्यारह दिसंबर। यूनिसेफ डे कब मनाया जाता है? ग्यारह दिसंबर को। United Nations International Children Emergency Fund इसका फुल फॉर्म होता है और ग्यारह दिसंबर को ग्यारह दिसंबर को ये मनाया जाता है यूनिसेफ डे। तो this was all about the questions. fourteen questions were there जो कि पिछले साल पूछे गए थे और भी जहां से भी मुझे मिलता है तो मैं ज़रूर आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा मैक्सिमम क्वेश्चंस, ताकि आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन देखेंगे उस हिसाब से एनालाइज कर पाएंगे और वैसे ही तैयारी आपकी हो पाएगी, ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक्स को कवर कर पाएंगे और फिर जा करके आपका एग्जाम जो सी यू ई टी की परीक्षा है वो बहुत बेहतरीन हो पाएगी और आप हिंदुस्तान के अच्छी से अच्छी यूनिवर्सिटी में दाखिला ले पाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। Kindly share this video to maximum of your extent. अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और अगर इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching. All the best for your bright future. God bless you all. Young ladies and gentlemen, नमस्कार।